School time with Deepshikha ma'am. बच्चों, आप लोग ध्यान से देखना कि मैं अभी क्या बोलने वाली हूँ या फिर क्या बताने वाली हूँ, ठीक है? तो my name is Deepshikha, मेरा नाम दीपशिखा है। I am a teacher, मैं एक शिक्षिका हूँ, मैं स्कूल में पढ़ाती हूँ। मेरा हॉबी है बच्चों को पढ़ाना, मुझे बच्चों को पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है और साथ में मैं पेंटिंग भी करती हूँ, डांसिंग भी करती हूँ, बैडमिंटन खेलना भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो फिर आपने क्या-क्या सुना कि मुझे क्या-क्या पसंद है, मेरा नाम क्या है, मैं क्या काम करती हूँ, तो ये सारी चीज़ें मैंने अभी आपको बताई। तो इससे आपको क्या पता चला कि मैं अपने आप को आपसे इंट्रोड्यूस कर रही थी, मैं अपना इंट्रोडक्शन आपको दे रही थी। तो फिर हम इससे यह जाने कि अभी हम aboutmyself पढ़ने वाले हैं। Science chapter, EVS chapter, class 1 का जो फर्स्ट चैप्टर है aboutmyself. तो अभी हम ये शुरू करेंगे। तो आपके मन में क्या आया जब मैंने aboutmyself बोला, तो फिर आपके मन में क्या आया? तो आप भी सोचने लगोगे, नाम तो आपको पता है कि आपका नाम क्या है। फिर आप धीरे-धीरे सोचोगे कि आपको क्या पसंद है, नहीं पसंद है, आपको क्या अच्छा लगता है, आप कहाँ रहते हो। तो इससे हमें यह पता चला कि हमारा इंट्रोडक्शन क्या है। तो आज हम aboutmyself पढ़ेंगे, जो ईवीएस का क्लास 1 का चैप्टर 1 है। तो इंट्रोडक्शन में सबसे पहले आप अपने बारे में क्या-क्या बताते हो, जैसे नाम हो गया, class, age, school, likes and place. तो ये सारी चीजें हैं जो छोटे बच्चे अपने इंट्रोडक्शन में बताते हैं। तो फिर और जो लाइक्स है, डिसलाइक्स है, जहां आप रहते हो, वो सारी चीजें को आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो this is how the way you introduce yourself and this is known as introducing about yourself. बच्चों, अब हम देखेंगे कि तो सपोज एक लड़की रिया है, वो अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस कर रही है। Hi, my name is Riya, I am 5 years old, I go to school, Carl's Convent School, I study in class 1, I like to paint. So इस तरह से एक 6 इयर्स की लड़की ने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया। So this is what the introducing about yourself. So आपने देखा कि हमें किस किस तरह से अपने आप को इंट्रोड्यूस करना चाहिए।
अब बच्चों ध्यान से देखो कि मैं आपको क्या बता रही हूँ, क्या दिखाने दिखा रही हूँ। ये फोर चॉकलेट्स है, देख रहे हो आप? यस। तो जब आपने ये सारे चॉकलेट्स देखे तो आपके माइंड में सबसे पहले क्या आया? आपको कौन सी चॉकलेट सबसे पहले मन किया खाने का? हम्म, मैंने इसमें से देखा तो मुझे सबसे पहले मन किया इसमें से कि मैं ये जो सबसे छोटा है ये मेरे लिए सबसे टेस्टी चॉकलेट है, सबसे यम चॉकलेट है, ये है फाइव स्टार। तो शायद आपका फेवरेट हो ये डेयरी मिल्क। तो इससे हमें पता चलता है कि हमारा फेवरेट क्या है। क्योंकि ये चॉकलेट्स है तो आपको तो सारे पसंद आएंगी, लेकिन इसमें से कोई तो ऐसा एक होगा जो आपको सबसे पसंदीदा है, जो आपका फेवरेट है, the one which you like the most, जो सबसे यम होता है, उसका एकदम कैरेमल टेस्ट है। तो इस तरह से हम अभी यह जाने कि अगर यहाँ पे बहुत सारे स्वीट्स हैं, चॉकलेट्स हैं, तो उसमें से भी आपका कोई एक चॉकलेट जो होगा वो फेवरेट है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल, ये जो सबसे छोटा चॉकलेट था फाइव स्टार, ये मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट चॉकलेट है। तो इस तरह से हमें ये पता चला कि फेवरेट थिंग्स क्या होता है जिसको आप सबसे ज़्यादा लाइक करते हो। The things that we like are called favourite things. Suppose for example I like to eat ice cream. See, the things that are like we call favorite things. I like to eat ice cream. So in this you can see, see, can you see this? The definition of favorite things, the things you like most. The things you like most is the favorite things. इसका ये भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल होता है। जैसे अगर पापा या मम्मा शॉपिंग के लिए जा रहे हैं, मार्केट जा रहे हैं, तो आप बोलते हो पापा मेरे लिए ना आप ये चॉकलेट ज़रूर लाना, या ये फिर ये स्नैक्स लाना, मुझे लेज़ बहुत पसंद है। फिर लेज़ में भी फ्लेवर्स होते हैं, मुझे टैंगो चिली चाहिए या टोमेटो चाहिए या सॉल्टी चाहिए। तो इस तरह से भी हम अपने लाइक्स एंड डिसलाइक्स को समझ पाते हैं। सपोज़ अगर मैं गाड़ी की बात करूं तो किसी किसी को गाड़ी, रेसिंग ये सब में बहुत इंटरेस्ट होता है, तो ये भी पता चलता है कि हमें किस चीज़ में इंटरेस्ट है। फिर अगर हम डॉल्स की बात करें तो नो, किसी किसी को सिर्फ डॉल्स खेलना पसंद है, डॉल हाउस में खेलना पसंद है, किसी किसी को रेसिंग करना पसंद है। तो इन सारी चीज़ों से हम समझ पाते हैं कि what are our likes and dislikes. तो बच्चों, जब हम स्कूल जाते हैं तो क्या बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके लिए? टीचर्स हमेशा रिमाइंड करती है आपको ये अपने बैग के साथ डायरी और आपको एक आइडेंटिटी कार्ड मिलती है स्कूल में जो आप गले में टांग कर जाते हो। तो क्यों हम वो आइडेंटिटी कार्ड ले जाते हैं? क्योंकि उसमें आपका पूरा नाम होता है, उसमें आपका उम्र होता है, एज, स्कूल का नेम एंड क्लास होता है, उसमें आपका एड्रेस होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। इसीलिए आइडेंटिटी कार्ड स्कूल में कैरी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जस्ट फॉर एग्जांपल, आपने देखा होगा कि इस तरह से एक पाउच में आपका आइडेंटिटी कार्ड होता है जिसमें आपका class, roll number, father's name, mother's name और उसमें मोबाइल नंबर होता है। तो इसीलिए ये इतना इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि उस स्कूल्स में बहुत सारे बच्चे होते हैं, कौन बच्चा कहाँ से आ रहा है, उसके मम्मा पापा कौन है, घर का कौन सा फ़ोन नंबर यूज़ होता है। तो इसी वजह से सबका एक अपना आइडेंटिटी कार्ड होता है जो सिर्फ और सिर्फ उस पर्टिकुलर स्टूडेंट के बारे में बताता है। इसीलिए ये आप अपने गले में हमेशा हैंग करके टांग के स्कूल जाया करना, कोई दिन भी मिस नहीं करना, ठीक है। तो अभी हम जानेंगे what is identity card. A card that tells important things about you to know you is called identity card. और आइडेंटिटी कार्ड में एक फोटो होता है आपका, पासपोर्ट साइज फोटो एक मांगा जाता है जो स्कूल यूनिफॉर्म में होता है और उस आइडेंटिटी कार्ड में हम लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पे एक फोटो भी है। तो इस तरह से आइडेंटिटी कार्ड होता है जिसमें सारी चीज़ें होती है। तो और उसमें फ़ोटो भी बना होता है क्योंकि वो सिर्फ एक पर्टिकुलर स्टूडेंट के बारे में सारी इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करा देता है। तो आप लोग देख रहे हो ये डेफिनेशन है आइडेंटिटी कार्ड की, ठीक है।
सो अब हम रिकैप करेंगे जिसमें, जिससे आज हमने क्या-क्या ईवीएस के क्लास में चैप्टर 1 अबाउट सेल्फ में हमने क्या-क्या पढ़ा। इंट्रोड्यूसिंग योर सेल्फ, जैसे मैंने अपने, अप-, अपना इंट्रोडक्शन दिया कि मेरा क्या नाम है, मैं क्या करती हूँ, मेरा क्या हॉबीज़ है, क्या लाइक्स है, तो ये सारी चीज़ें हैं, मैं कहाँ रहती हूँ, तो ये है इंट्रोड्यूसिंग अबाउट योर सेल्फ। फिर हम देख, हमने देखा कि व्हाट इज फेवरेट थिंग, तो यहाँ पे हमने देखा कि the things that we like are called favourite things. Suppose for example I like to eat ice cream. फिर उसके बाद हमने देखा कि आइडेंटिटी कार्ड जिसमें नेम होता है, एज है, स्कूल है, क्लास है, father's name, mother's name, date of birth and your place and very important is mobile number. तो ये सारी चीज़ें सबका पर्सनल और सबका डिफरेंट होता है। एक कभी किसी का फ़ोन नंबर दूसरे इंसान के पास या दूसरे किसी और के पेरेंट्स के पास नहीं होता। और फिर हमने देखा कि आइडेंटिटी कार्ड में एक फ़ोटो भी हमें ज़रूरी होती है जो उस आइडेंटिटी कार्ड में वहाँ पे विजिबल होता है। तो a card that tells important things about you to know you is called identity card. तो बच्चों आज हमने अबाउट माई सेल्फ के बारे में पूरा यह क्लास किया। Thank you. About myself chapter 1 EVS for class 1. Answer the following questions. How old are you? I am 6 years old. आप कितने साल के हो? मैं 6 साल की हूँ। सेकंड क्वेश्चन है, which class do you study in? I study in class 1. इसमें पूछा जा रहा है कि आप दूसरे क्वेश्चन में कि आप किस क्लास में पढ़ते हो, तो उसने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया कि मैं क्लास 1 में पढ़ती हूँ। थर्ड क्वेश्चन है, name your favourite food item. Means आपका फेवरेट फूड आइटम क्या है? तो यहाँ पे लिखा my favourite food item is pizza. किसी का आइसक्रीम हो सकता है, किसी का बर्गर हो सकता है, तो ये आंसर, सारे आंसर्स वैरी करते हैं। कोई 7 इयर्स का हो सकता है, तो ये एक जनरल है, आपका जो भी होगा। If you are 7 years old you have to write here 7।
Here you have to write 7, 5, whatever you want to write here you put the number. फिर यहाँ पे क्लास 1 है, लेकिन ये वैरी कर सकता है। अगर आप क्लास 2 में हो, क्लास 7 में हो, तो you can change this number. And again here also this pizza, this also you can change. जिसका जो फेवरेट आइटम होगा फूड का वह वहां पे वो लिख सकता है। Only one example here, choose the correct option. A card that helps to know you better is what? My card, identity card, help card or game card? So the answer is identity card, क्योंकि उसी में होता है आपका पूरा information, name, age, class, school, place and mobile number, father's name and as well as mother's name. तो answer will be identity card. So बच्चों, आज हमने इस क्लास में पूरा देखा कि पूरा चैप्टर हमने पढ़ा, aboutmyself, introducing aboutmyself, identity card, favourite things and also how you can introduce yourself. फिर हमने उसके क्वेश्चन आंसर भी किए जो यहाँ बोर्ड पे किया हुआ है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. मिलते हैं फिर हम अगले न्यू चैप्टर में, chapter second in next class. Thank you.